Hi everyone, मैं Bhuwi, मेरी Knit and much more family और मेरे सारे व्यूवर्स का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। Friends, I hope आप सभी हैप्पी और हेल्दी होंगे। Friends, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को दिल से बहुत बहुत thank you बोलना चाहती हूँ इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए। आप ही लोगों की ब्लेसिंग्स और प्यार की वजह से ही हमारी फैमिली अब बड़ी हो गई है और ट्वेंटी के की फैमिली हो गई है। इसके लिए आप सभी का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। Friends, अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिएगा क्योंकि आपके प्यार और ब्लेसिंग्स ही मुझे आगे बढ़ने और कुछ अच्छा करने की प्रेरणा देते हैं। तो चलिए इसी पॉजिटिविटी के साथ वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। Friends, हम gents full sweater की बुनाई करना सीख रहे हैं, जिसके दो पार्ट्स हमने ऑलरेडी सीख लिए हैं। आज इसका हम फाइनल पार्ट बुनना सीखेंगे। अब यदि आप मेरे चैनल में नए हैं और आपने दो पार्ट्स मिस कर दी हैं तो मैं आई बटन और डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर रही हूँ, आप उनकी वीडियोज़ उसमें देख सकते हैं। तो आज हम आगे की बुनाई करना सीखेंगे। Friends, हमने लास्ट की वीडियो में नेक की कटिंग करके दोनों शोल्डर्स को जोड़ना हमने सीख लिया था। तो आज की वीडियो में हम आगे स्लीव की बुनाई, नेक के बॉर्डर की बुनाई और स्वेटर को कैसे सिलना है सीखेंगे। मैंने स्लीव के एक साइड की बुनाई पहले ही कर ली है, इसी तरह से हम दूसरे साइड के स्लीव की भी बुनाई करेंगे। नॉर्मली हम स्लीव की जब बुनाई करते हैं तो बॉर्डर से इसकी बुनाई करके फिर आगे इसकी लेंथ कंप्लीट करके आर्महोल की जितनी कटिंग है उसके बराबर इसकी बुनाई करके उसे सील लेते हैं। लेकिन आज हम डिफरेंट तरीके से इसकी बुनाई करेंगे। इसकी जो आर्महोल की कटिंग है यहाँ से हम फंदे उठाकर इसकी बुनाई शुरू करेंगे, फिर बाद में हम नेक के बॉर्डर की बुनाई करेंगे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और स्लीव की बुनाई कैसे करनी है वो सीखते हैं। लेफ्ट साइड के स्लीव की तो हमने बुनाई कर ली है, अब हमें राइट साइड की बुनाई करनी है। तो बैक साइड से हमें फंदे उठाने हैं। अब राइट साइड में भी हमें एक सौ आठ फंदे लेफ्ट साइड की तरह ही उठाकर बुनाई करनी है। तो बैक साइड से हम फंदे उठाना शुरू करेंगे। बैक साइड हम चौवन फंदे और आगे फ्रंट साइड में हमें चौवन फंदे उठाने हैं, तो टोटल एक सौ आठ फंदे हो जाएंगे। तो हम यहाँ राइट शोल्डर के बैक साइड से फंदे उठाना शुरू कर रहे हैं। यार्न लेकर यहाँ से जैसे हम नॉर्मली फंदे उठाते हैं वैसे ही फंदे उठाएंगे। बैक साइड से चौवन और फ्रंट साइड में हमें चौवन फंदे उठाने हैं। आप फंदे इस तरह से उठाएगा कि दोनों फंदों के बीच में गैप न दिखे और फिनिशिंग भी अच्छी आए।
अब बैक साइड के हमने इतने फंदे यहाँ उठा लिए हैं। अब आगे भी हमें यहाँ तक फंदे उठाने हैं। यहाँ तक हमें चौवन फंदे उठाने हैं और इसके आगे भी हमें चौवन फंदे उठाने हैं, तो टोटल 108 फंदे हो जाएंगे। हमने टोटल 108 फंदे उठा लिए हैं और राइट साइड से हमने फंदे उठाए हैं। अब हमें रॉन्ग साइड की बुनाई करनी है। तो रॉन्ग साइड की बुनाई हम जैसे पैटर्न में करते आ रहे थे वैसे ही करेंगे। जैसे हमने पैटर्न की बुनाई की है पहले, वैसे ही हमें यहाँ भी फॉलो करना है। तो हमने राइट साइड से फंदे उठाए हैं तो यहाँ से हम रो वन काउंट करेंगे और ये रॉन्ग साइड है, याद रखिएगा। ये रो वन है तो इसमें हमने पहला फंदा जो है उसकी पर्ल बुनाई करनी है और आगे का फंदा हमने सीधा बुनना है। फिर एक पर्ल बुनाई करनी है और एक फंदा सीधा बुनना है। ऐसे ही एक पर्ल और एक फंदे की सीधी बुनाई करके हमने ये रो कंप्लीट करनी है। हमने फर्स्ट रो की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब हमें सेकंड रो राइट साइड की बुनाई करनी है। क्योंकि हम स्लीव की बुनाई कर रहे हैं तो स्लीव को हमें शेप भी देनी है। तो यहाँ पे हमें दोनों साइड से एक एक फंदा भी घटाना है इस रो में। तो हम सेकंड रो बुन रहे हैं और सेकंड रो में हमें दो फंदे घटाने, एक साइड एक फंदा घटाएंगे, दूसरी साइड हमें एक फंदा घटाना है। तो यहाँ पे हमने पहला फंदा स्लिप करना है, फिर आगे के दो फंदों को हमें साथ में बुनकर एक फंदा कम करना है। अब यहाँ हमने एक फंदा कम किया। अब आगे हमें सीधी ही बुनाई करते जाना है जब तक कि तीन फंदे बच न जाए। फिर दूसरी साइड भी हमें एक फंदा घटाना है। अब यहाँ तक हमने बुनाई कर ली है और तीन फंदे बच गए हैं, तो यहाँ भी हमें दो फंदों का एक फंदा करना है। फिर लास्ट वाला फंदा हमें सीधा ही बुनना है और ये रो कंप्लीट करनी है। तो हमने यहाँ दोनों साइड एक एक फंदा घटाकर अब 106 फंदे बच गए हैं। अब हमें रॉन्ग साइड की बुनाई करनी है। जैसे हमने रॉन्ग साइड की बुनाई पहले की थी वैसे ही करनी है। चाहे जो फंदा जैसा है उससे हमने वैसा ही बुनना है। तो पहला फंदा हमने स्लिप करके आगे जैसा फंदा है, जैसे आगे पर्ल है तो हमें पर्ल ही बुनना है। तो यार्न आगे लाकर इसके आगे का फंदा हमने पर्ल बुनना है। फिर यार्न पीछे लेकर एक फंदा हमने सीधा बुनना है। फिर हमने आगे का जो फंदा पर्ल है तो उसे पर्ल ही बुनना है। तो इसी तरह से एक फंदा पर्ल और एक फंदा हमने सीधा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है।
थर्ड रो की भी बुनाई पूरी हो गई है। अब हमें फोर्थ रो की बुनाई करनी है। तो फोर्थ रो में भी हमें एक एक फंदा दोनों साइड घटाना है। तो यहाँ पे हमने जैसे सेकंड रो की बुनाई की थी वैसे ही करनी है। एक फंदा हमने स्लिप करके आगे दो फंदों का हमने एक फंदा करना है। फिर आगे हमें सीधी ही बुनाई करते जाना है जब तक कि लास्ट में तीन फंदे बच नहीं जाते। अब यहाँ तीन फंदे बच गए हैं तो आगे के दो फंदों का हमने एक फंदा करना है और लास्ट का एक फंदा सीधा बुनकर ये रो भी कंप्लीट करनी है। इस रो में भी हमने दो फंदे घटा लिए हैं। अब 104 फंदे बच गए हैं। अब आगे इसी तरह से हमें रिपीट करते जाना है और राइट साइड में हर बार हमने दोनों साइड से एक एक फंदा घटाना है जब तक कि अट्ठानबे फंदे बच नहीं जाते। हमें इसी तरह से फंदे घटाने हैं। हमने अट्ठानबे फंदे बचने तक बुनाई पूरी कर ली है और दोनों साइड से एक एक फंदा हम घटाते आए हैं। तो टोटल दस फंदे हमने घटा लिए हैं। अब इसके आगे भी हमें फंदे घटाने हैं, लेकिन हमें हर बार अब राइट साइड में पांचवी रो में फंदे घटाने हैं। तो तब तक हमें पैटर्न को ही फॉलो करना है। तो यहाँ से हम रो वन काउंट करके बुनाई शुरू करेंगे। तो यहाँ हमें एक मार्कर भी लगाना है अभी। तो दूसरी साइड के स्लीव से हम मार्कर ले लेंगे, फिर उसमें लगा लेंगे। जैसे यहाँ पे दस फंदे घटाने के बाद हमने मार्कर लगाया है, वैसे ही हमें इस स्लीव में भी मार्कर लगाते जाना है। अब यहाँ हमने मार्कर लगा लिया है। इसके आगे हमें पैटर्न को ही फॉलो करना है। अभी फंदे हमने घटाने नहीं है। इसके आगे से हमें दोनों साइड से एक एक फंदा घटाना है, लेकिन हर फिफ्थ रो में तब तक हमें पैटर्न को ही बुनते जाना है। तो यहाँ से हम रो वन काउंट करके बुनाई शुरू करेंगे। तो यहाँ पहला फंदा हमने स्लिप करना है और आगे फंदों को हमें सीधा ही बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। रो वन की हमने बुनाई पूरी कर ली है। अब हमें नेक्स्ट रो की बुनाई करनी है। तो इसमें हमने रॉन्ग साइड की बुनाई करनी है। तो पहला फंदा हमने स्लिप करके आगे फंदे जैसे हैं हमने वैसे ही बुनना है। एक फंदा पर्ल और एक फंदा हमने सीधा बुनकर ये रो भी कंप्लीट करनी है। सेकेंड रो भी हमने कंप्लीट कर लिया है। अब ये थर्ड रो है, तो थर्ड रो को भी फर्स्ट रो की तरह ही हमने बुनना है। तो पहला फंदा स्लिप करके आगे फंदों को हमें सीधा ही बुनकर ये रो भी कंप्लीट करनी है। थर्ड रो की भी बुनाई हमने पूरी कर ली है। अब हमें फोर्थ रो की बुनाई करनी है। तो इसमें हमने पहला फंदा स्लिप करना है और आगे का एक फंदा पर्ल और एक फंदा सीधा बुनकर ये रो भी हमने कंप्लीट करनी है।
फोर्थ रो की भी बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब हमें फिफ्थ रो की बुनाई करनी है। तो इसमें हमने दोनों साइड से एक एक फंदा घटाना है। फिफ्थ रो में हमें फंदा घटाना था तो यहाँ पे हमने एक फंदा पहला वाला स्लिप करके आगे दो फंदों का एक फंदा करना है। अब यहाँ दो फंदों का एक फंदा करके हमने एक फंदा घटा लिया है। अब इस रो में हम फंदे घटा रहे हैं तो इस रो में हम मार्कर लगा लेंगे। रॉन्ग साइड की बुनाई करने के बाद फिर से हमें फिफ्थ रो में फंदे घटाने, तो यहाँ पे हम मार्कर लगाकर आगे सीधी बुनाई करेंगे जब तक तीन फंदे बच नहीं जाते। अब यहाँ तक बुन लेने के बाद तीन फंदे बच गए हैं तो आगे के दो फंदों का हमने एक फंदा करना है और यहाँ एक फंदा घटाकर आगे का एक फंदा हमने सीधा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। इस रो में हमने एक एक फंदा घटा लिया है। अब आगे भी इसी तरह से हर फिफ्थ रो में हमें एक एक फंदा हर राइट साइड में घटाना है और तब तक हमें फंदे घटाते जाने हैं जब तक कि छप्पन फंदे रिस्ट में बच नहीं जाते। Friends, मैं नॉर्मल हाइट के हिसाब से ही स्लीव की बुनाई कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग ही स्लीव की बुनाई करिएगा। जब छप्पन फंदे बच जाएं तो उसके आगे भी बुनाई करनी है तो आप सीधी सीधी बुनाई करते जाएगा जब तक कि लेंथ कंप्लीट नहीं हो जाती। फिर आगे हमें बॉर्डर की बुनाई करनी है तो जब छप्पन फंदे बच जाएंगे तो आगे हम बॉर्डर की बुनाई करेंगे। मैंने आगे बुनाई करके इसकी लंबाई को कंप्लीट कर लिया है और छप्पन फंदे बचने तक इसकी बुनाई पूरी कर ली है। अब इसके आगे हमें बॉर्डर की बुनाई करनी है। जिस तरह से हमने इसमें बॉर्डर की बुनाई की है वैसे ही करनी है। फिर फंदे भी इसी तरह से हमने बाइंड ऑफ करने हैं। हमने फ्रंट और बैक के बॉर्डर की बुनाई जिस तरह से की है उसी तरह से हमने इसमें भी बॉर्डर की बुनाई करनी है और लगभग दो इंच हमें बॉर्डर बुनना है। ये राइट साइड है और राइट साइड से ही बॉर्डर बुनना शुरू करेंगे। और बॉर्डर बुनने के लिए मैं इसमें पतली नीडल यूज़ कर रही हूँ जो कि दस नंबर की है। और इसमें हमने पहला फंदा स्लिप करना है और उसके आगे का फंदा हमने सीधा बुनना है। उसकी सीधी बुनाई करके उसके आगे का फंदा हमने एक पर्ल बुनना है। अब इसी तरह से एक फंदा सीधा और एक फंदा पर्ल बुनकर हमने ये रो कंप्लीट करनी है। हमने फर्स्ट रो राइट साइड की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब हमें रॉन्ग साइड की बुनाई करनी है। तो इसमें हमने पहला वाला फंदा स्लिप करना है और इसके आगे का जो फंदा है उसकी हमने सीधी बुनाई करनी है। इसको हमने सीधा बुनना है, फिर यार्न आगे लाकर एक फंदा स्लिप करना है, फिर यार्न पीछे लेना है, एक फंदा सीधा बुनना है, फिर यार्न आगे लाकर एक फंदा ऐसे स्लिप करना है। तो इसी तरह से एक फंदा हमने सीधा बुनना है और एक फंदा स्लिप करके ये रो कंप्लीट करनी है।
हमने टू रोज़ कंप्लीट कर लिए हैं। अब आगे इन्हीं लास्ट के टू रोज़ को ही रिपीट करके हमें बुनते जाना है जब तक कि बॉर्डर की लेंथ कंप्लीट नहीं हो जाती। बॉर्डर की जो लंबाई है आप अपने हिसाब से बुन सकते हैं। बॉर्डर की लेंथ भी कंप्लीट हो गई है। अब हमें फंदे बाइंड ऑफ करने हैं। तो आप चाहे तो इसमें नॉर्मल तरीके से भी फंदे बाइंड ऑफ कर सकते हैं, लेकिन मैं सुई से फंदे बाइंड ऑफ करूँगी। सुई से फंदे बाइंड ऑफ करना हमने चैनल में पहले भी सीखा है, तो चलिए आज फिर से सीखते हैं। फंदे बाइंड ऑफ करने के लिए हमें फंदों के हिसाब से यार्न लेना है और उसे कट करके सुई में इंसर्ट करना है। फिर आगे हमने उसकी सिलाई करनी है। तो इसकी सिलाई कैसे करते हैं वो आप ध्यान से देखिएगा। अब हम फंदे बाइंड ऑफ करेंगे। तो पहला फंदा है वो पर्ल है, तो उसको हमने आगे से ही ऐसे सिलना है। इसको हम आगे से सिलेंगे, उसके आगे का जो फंदा है उसको भी हमने ऐसे सीधा ही लेना है। अब ऐसे सिलाई की हमने इन फंदों को हमने ऐसे उतार दिया। फिर हमें रॉन्ग साइड का जो यहाँ पे सीधा वाला फंदा है उसे लेकर यहाँ पे राइट साइड वाले पर्ल वाले फंदे से ऐसे मिलाकर सीलना है। फिर उसके बाद फ्रंट वाला जो सीधा वाला फंदा है उसको सीधे वाले फंदे से ही मिलाकर ऐसे सीलेंगे। अब इसी तरह से आगे भी फंदे बाइंड ऑफ करने हैं और थोड़ा हल्के हाथों से फंदे बाइंड ऑफ करेगा ताकि पहनने में रिस्ट में अनकंफर्टेबल ना हो। और यदि आप नॉर्मल तरीके से फंदे बाइंड ऑफ करना चाहती हैं तो वैसे भी कर सकते हैं। हमने सारे फंदे बाइंड ऑफ कर लिए हैं और बहुत हल्के हाथों से मैंने फंदे बाइंड ऑफ किए हैं। अब जो बची यार्न है उसको बाद में सिक्योर कर लेंगे या इसकी सिलाई करते समय हम यूज़ कर लेंगे। आप देख सकते हैं दोनों बॉर्डर्स की बुनाई बिल्कुल सेम हुई है। अब आगे हमें स्लीव्स की सिलाई करनी है। तो स्लीव की सिलाई करने से पहले हमें नेक के बॉर्डर की बुनाई करनी है। तो पहले हम नेक के बॉर्डर की बुनाई करेंगे, उसके बाद हम सिलाई करेंगे। अब आगे हमें नेक के बॉर्डर की बुनाई करनी है, तो उसके लिए मैं 11 नंबर की निडल यूज़ कर रही हूँ और बैक साइड से हम फंदे उठाना शुरू करेंगे। हम गले के लिए टोटल एक फंदे उठाएंगे, जिसमें सैंतालीस फंदे बैक साइड के और आगे फ्रंट साइड के अट्ठावन अट्ठावन फंदे और बीच में जो स्ट्रेट लाइन आती है उसका एक फंदा, तो टोटल एक चौंसठ फंदे हो गए। आप याद रखिएगा ये थ्री प्लाई वूल है और मोटी वूल है। हम बैक साइड से फंदे उठाना शुरू कर रहे हैं तो बैक साइड की नेक से हमें 47 में सैंतालीस फंदे उठाने हैं। तो फंदे आप इस तरह से उठाइएगा कि फंदों के बीच में ज़्यादा गैप न दिखे। हमने यहाँ तक फंदे उठा लिए हैं तो बैक साइड से हमें टोटल 47 फंदे उठाने हैं और फ्रंट साइड से अट्ठावन अट्ठावन फंदे हमने उठाने हैं। तो पहले हम बैक साइड के फंदे उठाएंगे, बाद में फ्रंट साइड के फंदे हम उठाएंगे। बैक साइड के हमने सैंतालीस फंदे तो उठा लिए हैं। अब हमें फ्रंट साइड के एक साइड के अट्ठावन फंदे उठाने हैं और दूसरी साइड के अट्ठावन फंदे, और बीच में हमें एक फंदा स्ट्रेट लाइन के लिए उठाना है। हमने बॉर्डर के टोटल एक सौ चौंसठ फंदे उठा लिए हैं। बैक साइड में हमने सैंतालीस फंदे उठाए, फिर फ्रंट साइड में यहाँ पे अट्ठावन फंदे हमने उठाए हैं। फिर बीच में स्ट्रेट लाइन के लिए एक फंदा हमने उठाया है, फिर उसके बाद इस साइड हमने अट्ठावन फंदे उठाए हैं। तो टोटल एक सौ चौंसठ फंदे हो गए हैं। अब फंदे तो हमने उठा लिए हैं, अब बॉर्डर की बुनाई हम शुरू करेंगे। अब हमने जहाँ से फंदे उठाना शुरू किया था यहीं से हमें बुनाई भी करनी है। तो यहाँ से हम बॉर्डर की बुनाई करेंगे और ये राइट साइड है और रो वन है। तो पहले हम फंदों को अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे, फिर बुनाई शुरू करेंगे।
मैं नेक की बुनाई करने के लिए सर्कुलर निडल यूज़ कर रही हूँ। यदि आपके पास सर्कुलर निडल नहीं है तो आप दोनों साइड से खुली निडल भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको तीन निडल्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ से हम बॉर्डर बुनना शुरू कर रहे हैं। अब आगे हम बॉर्डर की बुनाई करेंगे। तो बॉर्डर की बुनाई जैसे हमने पहले की थी आप वैसे भी कर सकते हैं, या नॉर्मल बॉर्डर की बुनाई जैसे होती है वैसे भी आप कर सकते हैं। तो इसमें मैं नॉर्मल बॉर्डर की ही बुनाई कर रही हूँ। तो पहला फंदा मैंने सीधा बुना, दूसरा पर्ल बुना। इसी तरह से हमें एक फंदा पर्ल और एक फंदा सीधा बुनते जाना है और जहाँ से हमने शुरू किया था वहीं तक हमें इसको बुनते हुए आना है। हमने यहाँ तक बुनाई करने के बाद स्ट्रेट लाइन के लिए जो एक फंदा हमने रखा है उसके आगे एक फंदा बचने तक हमने बुनाई कर ली है। अब यहाँ पे स्ट्रेट लाइन वाली हमने बुनाई करनी है। तो उसके लिए हमने स्ट्रेट वाला फंदा और उसके आगे जो फंदा छोड़ा उसको आगे से ऐसे स्लिप करना है। दोनों को हमने साथ में स्लिप करना है, याद रखिएगा। अब दोनों को हमने स्लिप किया, उसके आगे का जो फंदा उसकी हमने सीधी बुनाई करनी है, याद रखिएगा, उसकी हमने सीधी बुनाई करनी है। फिर जो दो फंदे हमने पहले स्लिप किए थे उन दो फंदों को जो बुना हुआ फंदा उसके ऊपर से ऐसे लेना है, मीन्स एक फंदा यहाँ पे हमने कम करना है। तो देखिए इसमें स्ट्रेट लाइन आ जाती है। जब आगे आप बुनेंगे तो सीधे सीधी लाइन आएगी। अब उसके आगे का जो फंदा है इस साइड हमने जैसा बुना था उस साइड भी हमने सीधा ही बुनना है। जैसे यहाँ पे सीधी बुनाई तो दूसरी साइड भी सीधी बुनाई होगी। फिर आगे हमें बुनाई को कंटिन्यू करना है। एक फंदा हमने पर्ल और एक फंदा सीधा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। अब यहाँ तक हमने बुन लिया है और एक रो की बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब आगे भी हमें इसी तरह से कंटिन्यू करना है और रो वन को ही रिपीट करके बुनते जाना है। क्योंकि हम गोलाई में बुन रहे हैं तो हमें सेम बुनाई करनी है, बस हमें जो स्ट्रेट लाइन वाली बुनाई करनी है वहाँ पे हमें फंदे घटाने हैं, बस ये याद रखिएगा। अब इस रो में हम एक बार फिर से सीख लेते हैं कि जो स्ट्रेट लाइन है हमें कैसे बुननी है। जो स्ट्रेट लाइन वाला फंदा है उसके आगे एक फंदा बचने तक हमें बुनते जाना है। अब यहाँ एक फंदा बच गया है तो उसी तरह से हमें स्ट्रेट लाइन वाली बुनाई करनी है जैसे हमने पहले की है। तो यहाँ पे स्ट्रेट लाइन वाला फंदा और उसके आगे का एक फंदा उसको हमने ऐसे स्लिप करना आगे से, फिर उसके आगे का एक फंदा हमने सीधा बुनना है। फिर इन दो फंदों से हमें उस फंदे को घटाना है, तो ऐसी स्ट्रेट लाइन आ जाएगी। अब आगे उसी तरह से बुनाई हमें कंटिन्यू करनी है। अब उसके आगे का फंदा पर्ल है तो पर्ल बुनना है, फिर एक फंदा सीधा और एक फंदा पर्ल बुनकर हमने ये रो कंप्लीट करनी है।
अब आगे हमें इसी तरह से बुनाई करनी है। जब स्ट्रेट लाइन आती है तो हमें फंदे घटाने हैं और बाकी हमें बॉर्डर की बुनाई ही करनी है और तब तक हमें बुनते जाना है जब तक कि लेंथ कंप्लीट नहीं हो जाती। लास्ट रो के साथ ही नेक के बॉर्डर की बुनाई भी कंप्लीट हो गई है। मैंने इसकी जो चौड़ाई है इतनी बुनी है, आप चाहे तो इससे भी चौड़ा भी बुन सकते हैं। देखिए स्ट्रेट लाइन बिल्कुल साफ-साफ नज़र आ रहा है। हमने बॉर्डर की बुनाई तो कंप्लीट कर ली है, अब हमें फंदे बाइंड ऑफ करने हैं। आप दो तरीक़ों से फंदे बाइंड ऑफ कर सकते हैं। एक तो आप सुई से सील कर इसको बाइंड ऑफ कर सकते हैं, या तो नॉर्मल तरीके से भी आप फंदे बाइंड ऑफ कर सकते हैं। पहले जैसे हमने सुई से फंदे बाइंड ऑफ करना सीखा था, पहला हम उसी तरह से फंदे बाइंड ऑफ करना सीखेंगे। तो इसमें हमें जितने फंदे हैं उस हिसाब से यार्न लेना है और उसको कट करके सुई में इंसर्ट करके फंदे बाइंड ऑफ करने हैं। नेक के फंदे काफ़ी हैं तो हमें यार्न भी उसी हिसाब से लेना होगा। तो थोड़ी लंबी यार्न लेकर उसे कट करके सुई में इंसर्ट करके हम फंदे बाइंड ऑफ करेंगे। अब इसमें पहला फंदा पर्ल है और उसके आगे का सीधा फंदा, दोनों का हमने साथ में आगे से ऐसे सिलना है। फिर आगे हमें उसी तरह से सिलना है जैसे हमने स्लीव के बॉर्डर की बुनाई करते समय सिला था। फिर आगे एक फंदा हमने बैक साइड से ऐसे लेना है और पर्ल वाला फंदे को हमने इस तरह से सिलना है। फिर आगे का एक सीधा फंदा जो पहले हमने सिला था उसको ऐसे लिया फ्रंट साइड से, फिर फ्रंट का एक जो सीधा फंदा उसको ऐसे फ्रंट से सिलेंगे। तो इसी तरह से हमने सिलते जाना है। पहले जैसे हमने सिलाई की जस्ट वैसे ही हमने सिलना है। Friends याद रखिएगा मैंने नेक में नॉर्मल बॉर्डर वाली बुनाई की है तो इसमें आपको सुई से नहीं सिलना है। ये तब आप सिलेंगे जब पहले जैसे मैंने रिस्ट और फ्रंट और बैक में बॉर्डर वाली जो बुनाई की है उसमें ये अप्लाई होगा। ये सिर्फ आपको बताने के लिए है। जब नॉर्मल बॉर्डर की बुनाई करते हैं तो इस तरह की सिलाई कैसे करनी है मैं आगे के किसी वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगी। तो इसी तरह से हमें सिलाई करते जाना है और हमें सारे फंदे इसी तरह से बाइंड ऑफ करना है और बाद में यार्न को सिक्योर कर लेना है। एक तो ये तरीका है कि फंदे सुई से कैसे बाइंड ऑफ करेंगे। अब दूसरा तरीका नॉर्मल जैसे हम फंदे बाइंड ऑफ करते हैं वैसे करेंगे, तो वो कैसे करते हैं वो भी आगे सीखेंगे। Friends आप देख सकते हैं मैंने फंदे बाइंड ऑफ कर लिए हैं और साथ में नेक के बॉर्डर की बुनाई भी कंप्लीट हो गई है और मैंने इसमें नॉर्मल तरीके से फंदे बाइंड ऑफ किए हैं। पहले तो हमने सुई से कैसे फंदे बाइंड ऑफ करना वो सीखा था और इसमें मैंने नॉर्मल तरीके से फंदे बाइंड ऑफ किए हैं। तो चलिए आगे फंदे कैसे बाइंड ऑफ करते हैं नॉर्मल तरीके से वो सीखते हैं। मैंने बॉर्डर वाली इतनी बुनाई की है, इसी में हम सीखेंगे कि कैसे फंदे बाइंड ऑफ करेंगे।
यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स को फंदे बाइंड ऑफ करना पहले से ही आता होगा, ये सिर्फ बिगनर्स के लिए कि फंदे कैसे बाइंड ऑफ करने। तो आगे के जो दो फंदे हैं आगे साइड से हमें ऐसे दो का एक करना है और याद रखिएगा मैं राइट साइड से फंदे बाइंड ऑफ कर रही हूँ। तो इसी तरह से दो फंदों का हमें एक फंदा करते जाना है और फंदे बाइंड ऑफ करते जाने हैं। तो इस तरह से डिज़ाइन आ जाती है। तो इसी तरह से आगे भी हमें ऐसे ही फंदे बाइंड ऑफ करते जाना है। हमने सारे फंदे बाइंड ऑफ कर लिए हैं, आप देख सकते हैं बिल्कुल ये सेम लग रहा है। तो इस तरह से हमने नॉर्मल बॉर्डर में फंदे बाइंड ऑफ करने हैं। हमने फंदे तो बाइंड ऑफ कर लिए हैं, अब आगे हमें सिलाई करनी है। हमें स्लीव की सिलाई करनी है और दोनों साइड्स की सिलाई करनी है। इस साइड तो मैंने सिलाई कर ली है, अब दूसरी साइड की सिलाई कैसे करेंगे वो हम सीखते हैं। हमने एक साइड की तो सिलाई कर ली है, अब इस साइड की भी हम सिलाई करेंगे। अब ये बॉर्डर तक जो सिलाई है मैट्रेस को जैसे सीलते हैं वैसे ही हम सिलाई करेंगे। आगे फिर एक एक फंदा उठाकर हमें सीलते जाना है। मैट्रेस वाली जो सिलाई है पहले भी हमने चैनल में सीखी, आज फिर से सीख लेते हैं। अब जो बॉर्डर की हमें सिलाई करनी है वो मैट्रेस जैसी करनी है, जैसे मैट्रेस को सीलते हैं वैसी। तो बॉर्डर तक ही करनी है, उसके आगे हमें एक एक फंदा उठाकर उसे सिलते जाना है। जैसे मैं सिलाई कर रही हूँ वैसे ध्यान से देखकर ऐसे ही आप सिलेगा। अब यहाँ पे क्या करना है, दोनों साइड से बीच बीच में से एक एक फंदा उठाकर सिलते जाना है। यहाँ तक हमें सिलना है, फिर उसके बाद एक एक फंदा आगे से उठाकर हमें सिलाई करनी है। बॉर्डर तक की सिलाई तो हमने कंप्लीट कर ली है। अब इसके आगे से जो उठा हुआ आपको ये फंदा दिख रहा है, एक एक फंदा उठाते जाना है और सिलते जाना है। अब यहाँ तक तो हमने सिलाई कर ली है, अब इसके आगे भी हमें इसी तरह से सिलते जाना है और सिलाई पूरी करनी है।
हमने सिलाई भी पूरी कर ली है और यार्न को सिक्योर भी कर लिया है। इसी के साथ Sweater ki bunai कंप्लीट होती है। Sweater ki bunai तो हमने कंप्लीट कर ली है। अब रह जाता है इसका मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट जो है इसका मेजरमेंट। तो इसका हम कंप्लीट मेजरमेंट देख लेते हैं। आगे मेजरमेंट लेने से पहले इसमें कितनी वूल लगी है वो जान लेते हैं। इसको मैंने एक्सेल टू डबल एक्सेल को आ जाए उस हिसाब से बुनी है, तो इसमें लगभग 470 ग्राम वूल यूज़ हुआ है। इसमें कितना वूल यूज़ हुआ है हमने जान लिया है। अब आगे इसकी मेजरमेंट ले लेते हैं। अब इसकी लंबाई की जो मेजरमेंट है वो नॉर्मल हाइट के हिसाब से है, तो मैं इसकी नेक से नाप ले रही हूँ। तो नेक से हम इसकी लंबाई की नाप लेंगे पूरी। मैंने इसकी लंबाई को नॉर्मल हाइट के हिसाब से बुना है। मैंने नेक से लेकर इसकी लंबाई को लगभग 27 इंच लंबा बुना है और इसमें जो बॉर्डर की जो लंबाई है वो 2 इंच है। आप देख सकते हैं बॉर्डर को मैंने लगभग 2 इंच बुना है। आप इसकी लंबाई अपने हाइट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा बुन सकते हैं। अब इसमें आर्महोल की कटिंग की नाप देखें तो इसकी कटिंग को मैंने 11 इंच बुना है। आर्महोल के कटिंग की तो नाप हमने ले ली है। अब हम स्लीव की नाप लेंगे। हमने आर्महोल की कटिंग की नाप ले ली है। अब हम स्लीव की टोटल लेंथ देख लेते हैं। अब यही आर्महोल की जो कटिंग हुई है यहीं से हम स्लीव की लेंथ देखेंगे। अब यहाँ तक आप देख सकते हैं इसकी लेंथ लगभग 20 इंच है। आप अपने हाइट के हिसाब से इसकी लेंथ को कम या ज़्यादा रख सकते हैं। हमने स्लीव की मेजरमेंट भी ले ली है। अब इसके आगे चौड़ाई देख लेते हैं। इसकी चौड़ाई काफ़ी है क्योंकि मैंने इसमें ये पैटर्न बुना है तो इससे ये काफ़ी फैलता है और XL to double XL size को ईज़िली ये आ जाएगी। तो इसकी चौड़ाई को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। इसी के साथ इस स्वेटर का मेजरमेंट भी कंप्लीट होता है। I hope आपको ये स्वेटर बहुत पसंद आया होगा और इसकी बुनाई भी आपको बहुत इजी लगी होगी और अच्छे से समझ आ गया होगा। इसके अलावा कुछ भी रह गया हो तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और यदि आप इसी तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और नोटिफिकेशन बेल पे प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिले। फ्रेंड्स, अब कुछ ही दिनों में रक्षाबंधन भी आने वाला है, भाई बहनों का बहुत ही प्यारा सा त्यौहार। और इस रक्षाबंधन मेरी महादेव से एक ही प्रार्थना है कि पास हो या दूर, भाई बहनों का प्यार हमेशा बना रहे और आज जैसे संबंध है उससे भी ज़्यादा मजबूत हो जाए। इसी विश और पॉजिटिविटी के साथ आज की वीडियो मैं यहीं पर एंड करूंगी। एडवांस में आप सभी को हैप्पी रक्षाबंधन। आप सभी खुश रहें और स्वस्थ रहें। आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।